Hello friends, welcome back to my channel तो आज की वीडियो में मैं जो स्मार्टफोन का अन्बॉक्स करके दिखाने वाला हूँ वो है Redmi का Note 7 Pro तो ये आप देख सकते हैं, ये है Redmi का Note 7 Pro तो आज की वीडियो में मैं आप से बात करूँगा इसी के सारे exciting features की और ये smartphone अभी तक का market में best budget में आने वाला बहुत ही मज़िदार smartphone है और साथ ही साथ हम बात करेंगे इसी के box content की सारे इसके मज़िदार features की और हम देखेंगे इसमें budget क्या मेरे को price पड़ा इसका cost क्या पड़ा purchase करने पे तो इस वीडियो को miss मत करिएगा और आखरी तक जरूर देखेंगा इस वीडियो को और अगर आपना है मेरे चैनल पे तो कर लिजगा मेरे चैनल को subscribe और उसके बगल में जो घंटा बना हुआ उसे दबाना मत भूलेगा जिससे मेरी कोई भी latest वीडियो आगी तो आपके वाइल का घंटा टंस से बच जाएगा तो आईए स्टार्ट करतें वीडियो से तो यह आप देख सकते हैं यह है इसकी retail packaging और इधर की तरफ देख लिए इधर आपको लिखा हुए India's No.1 smartphone brand और MIQ branding दी हुई है नीचे की तरफ आपको Redmi Note 7 Pro लिखा हुआ है 48MP highlight किया हुआ है और इधर की तरफ नेम लिखा हुआ है Redmi Note 7 Pro और पीछे की तरफ देख लिए पीछे आपको लिखा हुआ है Redmi Note 7 Pro और इधर आपको कुछ स्पेसिफिकेशन वगर लिखे हुए है जो कि यह 48MP प्लस 5MP का AI Dual Rare Camera है Qualcomm का Snapdragon 675 इसमें आपको मिल जाता है 6.3 इंज का Full HD display मिल जाता है और साथ में जो इसमें आपको बैटरी मिलती है वो आपकी 4000 mAh की High Capacity बैटरी मिलती है और यह variant जो है आपका 64GB वाला है और इसका Color जो है Nebula Red है इधर कुछ आपको कुछ डीटेल बारकोड बगर दिये हुए है इधर कुछ बारकोड बगर दिये हुए है और उपर में आपको इसके कुछ content बगर मिल जाते है क्या के इसमें content है तो आई इसको फटा फट से कर लेते हैं इसको unbox और देख लेते हैं में box में क्या का exciting content दिये हुए हैं तो इसको मैं remove कर लेता हूँ और उपर में सबसे आपको एक वो पैंपलेट मिल जाता है जिसमें आपको as regular आपको एक कुछ quick starts guide वोगर मिल जाती है और यह बिकार है और इधर आपको कुछ बहुत ही बढ़ियां silicon type rubber type का आपको एक case मिल जाता है जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़ियां यह नहीं बोल सकते हैं एक बहुत ही okay okay type का यह आपको case मिल जाता है mobile के लिए protect करने के लिए mobile को और देख लिए इधर आपको मिल जाता है main unit cell phone आपको और इसको रखते side में साथ ही साथ और देख लेते हैं क्या क्या box content है तो इधर आपको मिल जाता है adapter तो इसकी rating देख लेते हैं फटा फट से तो इसमें आपको मिल जाता है output 5 volt 2 ampere का इसमें आपको output मिल जाता है जो कि बहुत ही बढ़िया adapter दिया हुआ है और इसमें आपको जो केबल देख लेते हैं तो इसमें आपको जो बहुत ही बढ़िया cable मिल जाती इसमें आपको type C cable मिल जाती तो यह की बहुत ही बढ़िया इसका positive point है और यह बहुत ही मेरे को पसंद आया कि इसमें आपको type C cable मिल जाता है, एक budget range phone में, तो ये एक plus point दिया हुआ है इसमें, तो ये content दिया हुआ है box में, तो आईए, फटाफट से आ जाते हम अपने main unit phone पे, तो इसको पहले हम remove कर लेते हैं, इसके upper वाले wrapper को, और ये आप देख सकते हैं, इसका glass बहुत ही बढ़िया, बहुत ही glassy look दिया हुआ है, बहुत ही amazing look दिया हुआ है, और पीछे की तरफ हम देख लेते हैं, बढ़िया से तो पीछे की तरफ हम देख लेते हैं, हम फटाफट से इसके label को, और remove कर देते हैं नीचे वाली label को भी, और देख लेते हैं, इसका बहुत ही amazing look दिया हुआ है, बहुत amazing finish दिया हुआ है और साथ ही साथ हम बात कर लेते हैं इसके camera की तो यह बात कर लेते हैं तो यह आपको camera मिल जाता 48MP का जिसमें आपको aperture मिल जाता F1.8 का और साथ ही साथ आपको मिल जाता 5MP का depth sensor और नीचे की तरह में आपको दिया हुआ LED फ्लेश होगर दिया हुआ है और यहां पे पूरा clear लिखा हुआ silver टाइप में 48MP AI dual camera मिला हुआ है और इसमें आपको मिल जाता है fingerprint scanner और इसके design की बात कर ले तो बहुत amazing design दिया हुआ है नीचे आपको branding मिल जाती है Redmi की by Xiaomi और यह आपका पूरा red color में है बहुत amazing finish दिया हुआ purple type इसका dual tone finish दिया हुआ purple type में तो यह बहुत ही बढ़िया प्रीमियम फिल देता है और set बहुत ही heavy नहीं है बहुत ही lightweight set दिया हुआ है और बहुत ही premium finish देता है आपको हाथ में पकड़ने है इसको हम कर लेते है आप फटाफर से बुट तब तो उपर की तरफ देख लेते है उपर आपको मिल जाता है headphone jack वगर मिल जाएगा IR blaster मिल जाता है और आपको एक secondary microphone वगर मिल जाएगा और red color का बहुत ही metal finish दिया हुआ है left side में देखें तो left side में आपको इधर मिल जाता है sim tray तो इसको हम फटाफर से इसको open करके देख लेते है sim tray इसका किस patterns based दिया हुआ है तो देख लेते हैं इसमें sim tray किसी साब से दिया हुआ है ये एक hybrid slot sim दिया हुआ है जो कि इधर आपको एक sim लगा सकते हैं और इधर में आप या तो एक sim लगा सकते हैं या एक memory card लगा सकते हैं तो दोनों में से एक ही option आप लगा सकते हैं तो ये एक चीज कुछ disappointing लगी कि इसमें आपको hybrid slot मिलता है और नीचे की तरफ देख लिए तो नीचे आपको भी मिल जाता है दो speaker के grill, microphone के grill मिल जाते हैं और इधर आपको type C charging point मिल जाता है जो कि बहुत ही बढ़िया plus point दिया हुआ है इसमें और इधर की तरफ देख लिए इधर आपको volume का up and down का button मिल जाता है तो यह हो चुका है set restart और हम इसको फटाफट से setup कर लेते हैं तो यह हो चुका है ready अब मेरा handset on हो चुका है पुरा completely और हम बात कर लें इसके specification की display की बात कर लें तो इसमें आपको display मिल जाता है 6.3 inch का LED display मिल जाता है जो कि full HD display है और resolution की बात कर लें तो इसमें आपको 1080 x 2340p का resolution आपको मिल जाता है साथ ही साथ जो इसमें आपको Gorilla Glass की production मिल थी वो आपकी Corning Gorilla Glass 5 की production मिल जाती है और यह जो इसका operating system है भी हम इसके settings में जाके देख लेंगे और RAM वगर भी इसका बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है selfie camera की बात कर लें तो selfie camera आपका जो दिया हुआ है वो आपका 13 megapixel का selfie camera दिया हुआ है तो आइए फटा-फट से हम move कर लेते हैं इसकी settings में और देख लेते हैं इसके और भी कुछ exciting features वगर देख लेते हैं तो यह आपका about phone section दिया हुआ है और model number वगर दिया हुआ है Redmi Note 7 Pro इधर आपको कुछ RAM वगर दिया हुआ है इसमें आपको RAM जो मिल जाती ही 4GB की RAM है और internal storage आपका 64GB वाला है जिसमें आपको available मिल जाता है 51.66GB available मिल जाता है तो near about system यूज़ करता है near about 13GB का storage आपका यूज़ कर लेता है और ये सब कुछ इसकी information है Android जो आपको देख ले तो Android 9 आपको मिल जाता है Android version तो ये आप देख लें Android Pie आपको ये मिल जाता है बहुत ही बढ़ी है latest Android आपको मिल जाता है तो ये आप मिस्क नहीं कर सकते है और साथ ही साथ आपको जो इसमें exciting feature चाहिए समें camera के मिल जाते है जो कि आपका इसका rare camera है तो ये आप देख सकते हैं AI camera है जो कि इसको especially इसमें लिखा हुआ है कि ये आपको AI camera मिल जाता है AI Dual Rare camera जो कि बहुत ही बढ़िया camera दिया हुआ है और ये आप देख सकते हैं इसकी features की और टो ये आप देख सकते हैं ये आप क्लिक कर किये और ये आप देख सकते हमika इसको लाओ कर दो आहムों और साट, मैं इसको अलाओ कर देथा हूं निज्ले बहुत बढ़ियाघ है बहुत ही बढ़िया रार कैमरे का भी फूटिज आता है 13 MP का जो आपको बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है तो यह इसमे आपको दिया हुआ short video ऐसा portrait mode भगर अब भी दिए हुए है इसमें जो आपको मिल जाता है studio lighting वाला जो इसमें portrait mode मिल जाता है वह आपको बहुत ही बनिया दिया हुआ है तो मेड़ो एक portrait mode भी आपको एक click करके दिखा देता हूं portrait mode का effect क्या आता है यह दिख लिए बहुत ही बढ़िया इसका भी एफेक्ट बहुत ही अच्छा एक बुके टाइप से बहुत ही अच्छा एफेक्ट आया है बहुत एक क्लियर पिक दिया हुआ है तो इस तरीके से आप इसका कैमरे क्क्वाल्टी भी कमबेर कर सकते हैं इसका आयर पेनूर्मा यसा प्रोमोड वगर दिये हुए हैं इस तरीके से और इसमें आपको कुछ बाइडेफ़ल्स एप वगर मिल जाते हैं और इसब कुछ दिये हुए है उपर से लॉप आपस सारे कुछ specification light brightness होगर यह आप देख सकते हैं brightness होगर आप increase decrease कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं और turn on find device होगर यह सब कुछ features होगर है इसमें दिये हुए हैं और इसका notch देख लिए तो notch बहुत ही बढ़िया दिया हुए बहुत ही exciting लगता है देखकर तो यह एक बहुत ही मिल सकते हैं और बाकी मैं आपको लिंक भी नीचे प्रोवाइड कर दूंगा तो वहां से भी आप जाके पर्चेस कर सकते हैं तो आज की वीडियों बस इतना ही होप आपको वीडियो बहुत ही ज्यादा पसंद आई होगी और इस वीडियो को लाइक किये भीना मत जाएए और